Are the important things we have to discuss. चलिए बच्चों, यहाँ पे उम्मीद है आप लोगों ने सेशन को शेयर कर दिया होगा, जो कि मुझे सिर्फ उम्मीद ही है और भरोसा है कि करा नहीं होगा, लेकिन उम्मीद रखना हमारा काम है, उम्मीद पे दुनिया कायम है। चलिए, very good, so very good. Hmm smart board है अभी और क्लासेस डेली बहुत होती हैं, पोर्टल पर बहुत, यूट्यूब पर भी, और जब बच्चे लाइव नहीं आते तो बेकार लगता है, इसलिए शायद नाराज है जमाल सर। ओके, तो जमाल सर की नाराज़गी का बहुत बड़ा रीज़न बच्चों ने बताया। चलो खैर, हम एक्सेप्ट करते हैं कि वो भी एक रीज़न है, बट वो नाराज़ होके गए कहाँ हमें पता नहीं। ठीक है, तो आप लोगों की क्लासेस जो है बच्चों वो कोई इधर उधर नहीं हुई हैं, आपकी क्लासेस अपनी जगह पे वैसे ही हैं। सर जो है वो क्लास आज नहीं ले पाए, वो उसकी वजह यह है कि he is preparing new sessions for you. आप लोगों के लिए और भी ज्यादा प्रॉफिटेबल सेशन जनरल साइंस का बनाने के लिए और भी ज्यादा, क्योंकि देखिए पढ़ा रहे हैं, बहुत अच्छे से पढ़ भी रहे हैं बच्चे, लेकिन अब ये भी देखना जरूरी है और ये भी सुनिश्चित करना जरूरी है कि आप लोग क्वेश्चंस एग्जाम में लगा पाए। तो उसी चीज की तैयारी को ध्यान में रखते हुए उन्होंने आज का टाइम लिया और कल से एक नए शेड्यूल के साथ, नए शेड्यूल शेड्यूल जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है उसी शेड्यूल में क्लासेस रहेंगे, लेकिन कुछ नए अंदाज में चीजें लेके सर, नए कंटेंट के साथ चीजें लेके सर आपके साथ आएंगे। तो ठीक है, तो आपने लेकिन जो रीजन समझा वो भी रीजन हो सकता है, लेकिन फिलहाल सही रीजन ये है, ठीक है ना, सही रीजन ये है कि we are taking more time to get something new in this session, more profitable session. Okay, तो कल आपको उसका इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। बट दुख की बात यह है कि यहाँ पे बच्चे जो हैं वो सरासर गिरते जा रहे हैं, ठीक है, जबकि आपके कहने पे मैंने वो टॉपिक उठाए हैं जो टॉपिक हमने क्या कहा था आपको कहने के लिए, लेने के लिए कहा था, that is condenser. तो we all know that बच्चों, तो ये हमारा जो condenser वाला टॉपिक रहेगा ये दो पार्ट का रहेगा बच्चों। इसका एक पार्ट आज हम कंप्लीट करेंगे, कल दूसरा पार्ट कंप्लीट करेंगे। क्लियर है, समझ रहे हैं? तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं बच्चों condenser. बिना इधर उधर की बातें करें सीधा टॉपिक पे आते हैं और टॉपिक को समझने की कोशिश करते हैं। The topic is condenser. ध्यान से समझिए बच्चों, कोशिश ये रहेगी कि इस टॉपिक से आपका पेपर में आने वाला क्वेश्चन जरूर लग जाए, बहुत अच्छे से लग जाए। सर इन लेक्चर की फ्रीक्वेंसी ज्यादा रखिए, फ्रीक्वेंसी ज्यादा रहेगी बच्चे, पेपर से तो पहले ही रहेगी, टेंशन ना लें आप।
ठीक है ना। लेकिन जब आपको भी पता है कि ये सेशन वो सेशंस हैं जो हर जगह अवेलेबल नहीं है, तो फिर इनको प्रॉपर कंटेंट बना के ही लिया जा सकता है ना, है ना। ये मेन लीड कंटेंट नहीं है तो उसके लिए टाइम देना होगा। बस ये आप सुनिश्चित मैं आपको कर रहा हूं कि ये आपके पेपर से पहले ही आपके प्रिपेयर हो जाएंगे कंटेंट, क्वेश्चन इनसे आपका नहीं छूटेगा। क्लियर है? बस चलिए, तो यहां पे बच्चों अब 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 सब कुछ भूल जाओ। अब बच्चे व्यू आ रहे नहीं आ रहे, बच्चे लाइव आ रहे नहीं आ रहे, फिलहाल ये सब बातें जो हैं वो लेक्चर से पहले की बातें हैं, ठीक है। अब जब हम लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं तो फॉरगेट एवरीथिंग, अब सब कुछ भूल जाओ कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। अब सारा फोकस इस पे रखो कि अभी पढ़ने क्या वाले हैं इस मोमेंट में, ठीक है। अब ये भूल जाओ कि ये यूट्यूब है, ये भूल जाओ कि ये ऐप है, ये मैंने कोर्स पैसा दिया है नहीं दिया है, पैसा तुमसे मैंने लिया है नहीं लिया है, फ्री है, सब कुछ भूल के फिलहाल कंसंट्रेट ऑन condenser, ठीक है। सुनने कर दो अपने माइंड को, सेंटर पे ले आओ बिल्कुल। condenser बच्चों हम सभी लोग जानते हैं कि condenser हम एक ऐसे डिवाइस को कहते हैं, condenser जो है हम एक ऐसे डिवाइस को कहते हैं जिसका काम होता है फेज चेंज करना। फेज चेंज करना, किसका फेज चेंज करना? कोई वेपर अगर है तो उसको लिक्विड बनाना, कोई अगर वेपर फॉर्म में है तो उसको लिक्विड बनाना, यही है एक condenser का काम। उल्टा तो नहीं है ना, ठीक है ना, उल्टा तो नहीं है, समझ आ रही बात। तो यहां पे सिर्फ फोकस क्या है कि वेपर को लिक्विड बनाना, उल्टा नहीं, याद रखिए, that is a boiler, वो बिल्कुल डिवाइस उल्टा हो जाता है। तो जब डेफिनेशन आप देते हैं तो सिर्फ यही बोलेंगे the conversion of vapour into liquid only, only, ठीक है, वाइस वर्सा या उल्टा पुल्टा नहीं हो सकता, that is only a condenser. तो condenser में मतलब एक तरफ हमारा वेपर जाता है और दूसरी तरफ हमारा जो है वो लिक्विड फॉर्म में निकलता है, ठीक है। तो condenser को हम जनरली अपने पावर प्लांट के टर्म में बोलेंगे तो we are using in a power plant, तो हम जनरली स्टीम बोलेंगे। तो हमारे लिए क्या है कि स्टीम जा रही है और वाटर निकल रहा है, और ये अपने आप हो कैसे रहा है, तो हमारे डिवाइस में कुछ ऐसी ट्यूब्स या कुछ ऐसा सिस्टम अटैच है, कुछ ऐसी ट्यूब या कोई ऐसा सिस्टम अटैच है जो इसके टेम्परेचर को जो इसके टेम्परेचर को ड्रॉप कर दे रहा है, है ना। हमारे डिवाइस में जिसको हम condenser बोल रहे हैं, कुछ ऐसा सिस्टम अटैच है जिससे कि वहां पे कोई कोल्ड चीज जा रही है, जैसे कि कोल्ड वाटर, कोई कोल्ड चीज जा रही है और जब वो बाहर निकल रही है, ठीक है ना, तो अपनी इसकी इस इस स्टीम की हीट लेके निकल रही है और इसके टेम्परेचर को डाउन कर दे रही है। और उसके बाद टेम्परेचर को डाउन ना भी बोलें, क्योंकि टेम्परेचर को डाउन बोलना थोड़ा सही नहीं लगता। क्यों, इसकी वजह बताता हूं।
टेम्परेचर को डाउन बोलना सही इसलिए नहीं लगता बच्चों क्योंकि मैंने क्या बोला, this is phase changing device. और आपको याद होगा, इसलिए बच्चों हर वर्ड का बड़ा नपा तुला काम है। अगर आप इंटरव्यू में कुछ भी ऐसा बोलते हैं तो पकड़ने वाला आपको एकदम पकड़ लेता है कि टेम्परेचर डाउन, वो कहेगा ये तो condenser है, condenser में अगर आप टेम्परेचर डाउन कर रहे हो तो फेज चेंज कैसे होगा, फेज चेंज के दौरान हमेशा टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, तो इसीलिए टेम्परेचर डाउन बोलना बहुत गलत बात होती है, है ना। आप कहोगे कांस्टेंट टेम्परेचर पे फेज चेंज हो रहा है, ठीक है ना, कांस्टेंट टेम्परेचर पे फेज चेंज हो रहा है, ठीक है, क्योंकि सेंसिबल हीटिंग जो है वो condenser से थोड़ा पहले, condenser के बाद, condenser जिसको हम बेसिक बोल रहे हैं it is only phase changing device. तो वो यहां पे इसको कंडेंस करके लिक्विड को कंडेंस कर देता है, वाटर को स्टीम को कंडेंस करता है और लिक्विड बना देता है। अब ये करेंगे कैसे, ये किस किस तरह का होता है, क्या टाइप होती है, इसके बारे में है सारी कहानी। ये चैप्टर हम पढ़ने जा रहे हैं condenser, ये इसी के बारे में है कि condenser में अंदर क्या क्या होता है, कैसे सिस्टम काम करता है। अभी तो हमें बेसिक बेसिक ओवरऑल चीज पता है कि कहीं पर भी हमने condenser लगाया तो बस एक ही काम है, स्टीम का जाना और लिक्विड का निकलना। तो वो सिंपल तरीके से तो यही याद रखो, क्लियर है, ठीक है ना, पर्पस क्लियर हो गया, समझ में आ गया कि क्या है condenser, ठीक है। अब समझते हैं बच्चों कि condenser बेसिकली, अब condenser की डेप्थ में घुस जाओ, जूम करके condenser में आ जाओ। तो यहां पे बच्चों, और जिसको नहीं पता, वैसे तो ऐसा कोई नहीं होगा, लेकिन कोई अगर ऐसा है जिसको नहीं पता तो उसको भी मैं बता दूं बच्चे कि condenser हमारे पावर प्लांट में कहीं ऐसी जगह लगा होता है, जैसे कि जैसे कि हमारे पावर प्लांट में condenser जो है वो लो प्रेशर साइड पे लगा होता है बच्चे। condenser याद रखिए हमेशा लो प्रेशर साइड पे लगा होता है, जहां पे टरबाइन से निकलने वाली टरबाइन से निकलने वाली स्टीम जो है वो एंटर करती है, ठीक है ना। टरबाइन से निकलने वाली स्टीम एंटर करती है, टरबाइन में जाने वाली स्टीम जो है वो बॉयलर से जाती है, बॉयलर से जाती है, और कंडेंस होने के बाद ये वाटर जो है वो पंप करके पंप करके बॉयलर पे भेजा जाता है। तो हमारे पावर प्लांट का अगर आप स्ट्रक्चर देखोगे, रैनकाइन साइकिल पे जो चलता है वेपर पावर साइकिल, वो वेपर पावर साइकिल कुछ इस तरह घूमती है जिसमें एक तरफ हीट दी जाती है क्या, वाटर को स्टीम बनाने के लिए, और एक तरफ हीट रिजेक्ट की जाती है वापस स्टीम को वाटर बनाने के लिए। समझ आ रही बात? तो हम जो पढ़ने जा रहे हैं इस पूरी साइकिल में वो ये पढ़ने जा रहे हैं। हम जो पढ़ने जा रहे हैं बच्चों पूरी साइकिल में वो ये हिस्सा पढ़ने जा रहे हैं। सेम मैं आपको रैनकाइन साइकिल में भी बता दूं कि जब आप रैनकाइन साइकिल की बात करते हैं बच्चे, अगर आप रैनकाइन साइकिल की बात कर रहे हैं, this is the saturation curve, तो आप देखते हैं कि यहां पे कोई टरबाइन सुपर हीट बॉयलर हमारा गया, पंप होके गया, यहां से पंप होके यहां से बॉयलर ने सुपर हीटेड स्टीम बनाई, सुपर स्टीम टरबाइन में गई, टरबाइन के बाद कंडेंस होके वापस लिक्विड बनी, और लिक्विड से फिर वापस हमारा बॉयलर जो है वो यहां पे पंप ने काम कर दिया। तो ये पंप है, ये हमारा condenser है, ठीक है। शॉर्ट में बता रहा हूं, जल्दी जल्दी, सिंपल सी बात है, ये बेसिक है, समझ लो इस condenser को समझने का, ताकि आपके ये समझ में आए। और ये हमारा बॉयलर है, ठीक है ना। तो condenser का काम क्या हो रहा है, इस वेपर फेज से लिक्विड फेज में चेंज कर रहा है, है ना। वेपर फेज से लिक्विड फेज में चेंज कर रहा है, वेपर से लिक्विड, ठीक है। This is the main condenser. तो हम मतलब ये वाला पार्ट जो है वो पढ़ने वाले हैं जिसमें हीट बाहर निकलती है, ठीक है, समझ गए। तो हम इस चीज पे फोकस कर रहे हैं, तो आपको दिमाग एक जगह चला जाएगा, ठीक है, ठीक है ना, समझ में आई बात। सर एक बात पूछनी थी, एक बात के लिए एक ही बात हाथ जोड़ने हाथ जोड़ने की जरूरत है बच्चे। एक बात पूछने के लिए अगर आपने पचास बार हाथ जोड़ा है तो अब मुझे डर लग रहा है वो एक बात कुछ ज्यादा खतरनाक ना हो। चलिए खैर, तो चलिए आगे बात करते हैं बच्चों। नाउ अब आप बात कर रहे हैं condenser में, तो मैं क्या बोलूंगा, अब condenser का पूरा बोलेंगे तो steam condenser बोलेंगे, क्योंकि हम और कोई लिक्विड नहीं ले रहे हैं बच्चों, तो क्या ना, तो मैं पूरा नाम बोलूंगा steam condenser, ठीक है। हम कोई भी condenser की बात नहीं कर रहे हैं, सिर्फ steam condenser की बात कर रहे हैं। तो steam condenser मेरा क्या कहलाता है, it is a device, ठीक है। शेख कामिल, क्या मुझे डीआरडीओ के लिए कोर्स लेना चाहिए? बिल्कुल नहीं बच्चे, बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। चाहे हम कितने भी लुभावने ऑफर दें आपको, आपको बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, ठीक है। ये बात मैं और बच्चे के लिए नहीं, उसके लिए बोल रहा हूं, क्योंकि जो बच्चा हमारे साथ दो साल से जुड़ा हुआ है और कई पेड कोर्सेज पढ़ चुका है, तो मैं बिल्कुल नहीं चाहूंगा कि वो हर नए कोर्स की तरफ चले जाए। देखो एक बात मैं क्लियर बोल दूं बच्चों, एक ऑनेस्ट मतलब टीचिंग को ऑनेस्टी मानते हुए एक क्लियर मैं बोल दूं कि हम लोग कई डेडिकेटेड बैच निकालेंगे कि इस कोर्स के लिए ये बैच, उस कोर्स के लिए वो बैच। लेकिन अगर आप ऑलरेडी कोर्सेज कर चुके हो, जैसे फुल कोर्स कर चुके हो, कोई सब्जेक्ट कोर्स कर चुके हो, जिसमें आपको पता है कि ठीक है यार मेरी तैयारी इतनी है, तो सिर्फ ये जो फिनिश होती है ना फिनिश, उसके लिए कोई अलग से बैच लेने की जरूरत नहीं होती बच्चों। तो इन चक्करों में ना पड़े। ईमानदारी यही चीज है कि जिसने नहीं पढ़ा है उसे बैच लेके पढ़ना चाहिए, जिसने पढ़ लिया है सिर्फ प्रैक्टिस करनी है उसे प्रैक्टिस बैच में जाना चाहिए, जिसने सब कुछ कर रखा है सिर्फ रिवीजन करना है उसे रिवीजन बैच में जाना चाहिए, जिसने रिवीजन भी बना रखे है नोट्स वोट्स, सिर्फ अपना आपको लेवल मेंटेन रखना है तो उसको सिर्फ यूट्यूब से पढ़ना चाहिए। समझ आ रही है बात? क्लियर है? हमारे किसी भी तरह के ऑफर्स में अट्रैक्ट नहीं होना चाहिए, हर ऑफर हर बच्चे के लिए नहीं होता है, ठीक है। इतने समझदार हो आप, अट्ठारह साल से ऊपर के बच्चे हो, इतनी समझ आपको होनी चाहिए कि मुझे क्या लेना चाहिए क्या नहीं लेना चाहिए। क्लियर है? समझ आ रही बात? चलो, steam condenser, steam condenser, ठीक है, क्योंकि जब हम एक्सप्लेन करेंगे या कोई भी टीचर बताएगा तो बच्चों तो कोर्स के इसके बारे में सब कुछ अच्छा ही बताएगा, बढ़िया बढ़िया चीजें ही बताएगा, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि मतलब चलो मैं ज्यादा बोलूंगा तो शायद मेरा ही नुकसान हो जाएगा, बट रियल बात समझो आप, ठीक है ना, समझ रहे ना, रियल बात समझो आप इस चीज को कि जिसकी जैसी नीड है उसको वैसे कोर्स लेने चाहिए, हर नया कोर्स आपको लेना चाहिए ऐसा जरूरी नहीं है। क्लियर है?
हाँ देखो अनूप कुमार गुप्ता जी ने कितनी सही बात बोली, यही मेरे दिमाग में भी आया अभी, ये ईमानदारी के चक्कर में ना रोड पे आ जाएंगे हम लोग। चलो खैर कोई बात नहीं, ठीक है, रोड पे ही मिलते हैं ईमानदार लोग। चलिए बच्चों ठीक है, अब condenser की बात कर रहा हूं तो डेफिनेशन क्या हो जाएगी बच्चों, सिंपल, कि it is a device और एन, ठीक है, it is a device in which steam condensate and heat released by steam in and और absorbed by water. तो इसको सिंपल बोले, it is a device in which steam is condensate into water by by it is a device in which steam is condensate into water by rejecting heat to the water, ठीक है ना, by rejecting heat to the water, water को heat reject करके, ठीक है, क्लियर है, समझ आ रही बात? तो into water by rejecting heat to the water. अब देखिए, ठीक है, अब देखिए बच्चों, नॉचेस वियर पे भी आइए बच्चों क्लास, कोई टेंशन ना लीजिए। देखो ये है सिंपल सी डेफिनेशन, जो अभी हमने पढ़ा वही हमने यहां पे लिख दिया, ठीक है। तो वो हीट कौन एब्जॉर्ब करता है बच्चों, जो रिजेक्टिंग हीट है, that heat is, ऐसा भी बोल सकते हैं कहीं पर एब्जॉर्ब्ड बाय वाटर। कभी कभी ऐसा होता है ना कि वर्ड उल्टे होते हैं तो हमें लगता है स्टेटमेंट भी उल्टा है, तो ऐसा भी हो सकता है कि heat rejected to the water भी लिख सकता है और हीट एब्जॉर्ब्ड बाय वाटर भी लिख सकता है, क्योंकि जो ठंडा पानी है वही तो हीट ले रहा है ना, तो हीट एब्जॉर्ब्ड बाय वाटर भी लिख सकता है, क्योंकि स्टेटमेंट्स वाले क्वेश्चन बढ़ रहे हैं इसलिए बता रहा हूं। तो ये दोनों बात कही जा सकती है, क्लियर है नाउ। अब याद रखिए बच्चों, अब सबसे बेसिक सी बात आती है, सबसे बेसिक सी बात आती है that is called, हमारे पास यहां पे पूछा जाता है कि steam condenser, कोई भी steam condenser अगर हम पूरा देखें, ठीक है ना, तो उसमें बेसिक यूनिट्स क्या होती हैं, मतलब बेसिक पार्ट्स क्या होते हैं। जैसे आपके पास सिंपल क्वेश्चन आ जाएगा कि इनमें से बताइए condenser का कौन सा पार्ट है, तो आप इसमें गोल हो जाओगे। क्यों? क्योंकि condenser को तो आपने सिर्फ condenser पढ़ा है, ठीक है ना। क्या कोई एयर पंप condenser में हो सकता है? क्या condenser का पार्ट कोई हॉट वेल हो सकता है? क्या condenser का पार्ट कोई कूलिंग कूलिंग कॉइल हो सकती है, है ना? तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है, इसलिए याद रखिएगा, इसको ऐसे भी लिखेगा the parts of steam condenser, किसी भी steam condenser में बेसिकली कौन कौन से पार्ट्स होते हैं, ठीक है, किसी भी steam condenser में कौन कौन से बेसिक पार्ट होते हैं। देखिए बच्चों, चार से पांच बेसिक पार्ट्स आपके steam condenser में देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। प्लीज बच्चों आपस में गप मत मारो यार, और जो कंटेंट है उसको प्रॉपर देखो। अच्छा ओके निखिल कुमार जी, आपकी रिक्वेस्ट एक्सेप्टेड, ठीक है ना, कर देंगे ऐसा भी, लेकिन मेरे हिसाब से चलो खैर कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बच्चों के लिए जो बेटर हो सके वो करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बच्चों एक condenser में पूरे steam condenser, इसको steam condenser ना बोल के ना, क्योंकि steam condenser को condenser मतलब सिर्फ एक ही चीज होती है, लेकिन जब हम steam condenser प्लांट बोलते हैं पूरा तो तब कई सारी चीजें आ जाती हैं। तो यहां पे अगर मैं बोलूं बच्चों, यहां पे condenser प्लांट बोल देता हूं, क्योंकि प्लांट में ही आएंगी ये सारी चीजें, ठीक है। ये प्लांट का मतलब समझिएगा, जब हम condenser बात करते हैं ना, देखो रेनकाइन साइकिल थी आपकी, रेनकाइन साइकिल मैंने दिखाई आपकी, यहां लगा था आपका बॉयलर, यहां लगा था आपका पंप, यहां लगा था आपका टरबाइन, है ना, ये मैंने सब आपको दिखाई थी चीजें, ठीक है, टरबाइन, पंप और बॉयलर। लेकिन यहां मैंने कहा condenser लगा है, लेकिन इस condenser को चलाए रखने के लिए बच्चों एक साइकिल है पूरी, समझ ना, इस condenser को चलाए रखने के लिए पूरी साइकिल है, जिसको हम रेनकाइन साइकिल में नहीं दिखाते हैं क्योंकि जरूरत नहीं है, वहां हम सिर्फ condenser दिखाएंगे, लेकिन इस condenser को चलाए रखने के लिए एक साइकिल है। तो हम यहां इसी कंडेंसिंग प्लांट की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो जब हम पार्ट्स बोल रहे हैं ना, तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो condenser यहां लगा है बस उसी के पार्ट बोल रहे हैं, नहीं, इस पूरी कंडेंसिंग प्लांट के पार्ट बोल रहे हैं, ठीक है, समझ आ रही बात, ठीक है, समझ आई बात। चलिए, तो यहां पे मैं बोल रहा हूं बच्चों parts of steam condenser plant, clear है, समझ आई बात। तो इसमें सबसे पहला पार्ट ही condenser आता है, इसलिए ऐसा बोला, नहीं तो बच्चे बोलते हैं कि सर condenser के ही पार्ट बता रहे हो आप और पहला ही condenser ले लिया, समझ रहे ना, ठीक है। जिसका फंक्शन क्या है, इसका फंक्शन क्या है, to condensate steam into water, steam को वाटर में कंडेंसेट करना, है ना, पहला काम ये। सेकंड पार्ट क्या होता है बच्चों, सेकंड पार्ट क्या है, ठंडा करने वाली चीज, ठंडा करने के लिए कोई चीज होनी चाहिए, ठीक है, ठंडा करने के लिए कोई चीज होनी चाहिए, क्या, सिंपली जैसे कि कूलिंग वाटर, ठीक है ना, सप्लाई ऑफ कूलिंग वाटर, कोई कूलिंग वाटर की सप्लाई होनी चाहिए, है ना, मानते हो, जिसको हम इंजेक्शन सिस्टम भी बोलते हैं। इंजेक्शन सिस्टम मतलब किसी सिस्टम से वाटर की जो है सप्लाई दी जाएगी, कूलिंग वाटर को चलाया जाएगा जिससे हीट ट्रांसफर हो सके, ठीक है।
समझ में आई बात? हाँ, condenser को एक सेपरेट प्लांट आप मान सकते हो, बिल्कुल वो यूनिट है बच्चों। अच्छा मैं दिख नहीं रहा हूँ कि जब मैं यहां खड़ा होता तो मैं स्क्रीन में नहीं दिखता ना, मुझे लगता है कि मैं बड़ा सही लग रहा हूं, इतने तो मैं कट जाता हूं इतने में, ठीक है, थोड़ा यहां से दिखना शुरू होता हूं, ओके ठीक है। तो सप्लाई ऑफ कूलिंग वाटर, ठीक है। थर्ड आपका कहलाता है बच्चों, यहां से थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। ये दो चीज में तो बच्चा हाँ कह देगा, हाँ ये भी होता होगा ये भी होता होगा, लेकिन थर्ड इंपॉर्टेंट होता है वो क्या है, that is called आपका, that is called आपका wet air pump, that is called air pump, air pump बच्चों, that is very important. Air pump, air pump का फंक्शन क्या होता है बच्चों, क्योंकि ये कंफ्यूज करता है बच्चों को कि एयर पंप की क्या जरूरत है यहाँ पे, ठीक है ना। एयर पंप का सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है बच्चों, that is air pump क्या होता है कि जब आपका कंडेंसेट होता है ना, कंडेंसेट होता है तो उसमें जरूरी नहीं है कि सारी स्टीम कंडेंस हो जाती है, कुछ स्टीम कंडेंस नहीं भी होती है, मतलब अनकंडेंस रह जाती हैं, या कोई गैसेस हैं वो अलग रह जाती हैं। तो उन, जैसे मान लीजिए यहां से स्टीम आ रही है और स्टीम कंडेंस होती जा रही है, नीचे पानी जमा होता जा रहा है। इमेजिन कर लो, अभी अभी जब समझाऊंगा पूरी साइकिल तो समझ में आएगा, लेकिन अभी इमेजिन कर लो कि मान लीजिए यहां से स्टीम आ रही है और स्टीम जो है ड्रॉप ड्रॉप में कंडेंस होती जा रही है। इसको ऐसे समझ लो, पानी है इसमें, हम्म देखो जैसे मान लीजिए यहां से स्टीम, ओहो, यहां से स्टीम आ रही है और ये स्टीम देखो, अभी स्टीम आ रही है, स्टीम धीरे धीरे नीचे पानी जमा होता जा रहा है, कंडेंस होती जा रही है। लेकिन अगर मैं इसमें फूंक मारूं, देख रहे हो कुछ गया उधर की साइड, देख रहे हो, बहुत ज्यादा हो गया, सॉरी बच्चों, ठीक है, समझ लो इस बात को समझो कि ये जो एयर पंप है ना वो इसलिए है बच्चों कि अगर कोई गैसेस हैं बीच में या कोई ऐसे पार्टिकल है जो कंडेंस नहीं हो रहे हैं, उन सबको उधर करने के लिए, क्या चीज, ठीक है ना, उन सबको उधर धकेलने के लिए। समझ आ रही बात? तो ये जो एयर पंप लगाया गया है वो इसलिए लगाया गया है to separate out, to remove uncondensed air, gases, इन सबको हटाने के लिए। समझ में आई बात? नहीं दिखा कोई बात नहीं, नहीं दिखा तो मान तो लो यार, यहाँ स्टूडियो गीला हो जाएगा ना चक्कर में, अगला टीचर सब पता नहीं क्या समझेंगे। ठीक है, तो यहां पे लिखो that is to remove, to remove uncondensed, uncondensed या टू सेपरेट कर देता हूं मैं, रिमूव से अच्छा वर्ड सेपरेट रहेगा, to separate, to separate condensate, uncondensate gases, air, ठीक है ना, इन सबको अलग अलग करने के लिए, ताकि कंडेंसेट जो हुआ है वो नीचे चला जाए, इधर उधर की गैसें उधर चला जाए, ठीक है ना। ऐसा कुछ करने के लिए हम लोग यहाँ पे एयर पंप का यूज करते हैं, ठीक है। अभी जब कोई डायग्राम समझेंगे तब और अच्छे समझेंगे इस बात को, क्लियर है। और एक फोर्थ पार्ट यूज होता है बच्चों, hot well. Hot well, hot well का के लिए यूज होता है? हॉट वेल होता है कि जो आपकी स्टीम स्टीम में कंडेंस हो रही है, ठीक है ना, स्टीम में कंडेंस, सर डिजिटल बोर्ड में इमेज में दिख जाएगा, दिख जाएगा बेटा, कोई बात नहीं, अभी देखते हैं, पढ़ लो, उम्मीदें बढ़ती जा रही हैं, समझ लो बेटे, दिमाग में भी थोड़ा जोर दो, कोई बात नहीं, ठीक है। स्टीम आ रही है, उस स्टीम से हमने सेपरेट किया। अब जो स्टीम नीचे कंडेंस होकर जमा हो रही है, अब जो स्टीम जो कंडेंस होकर नीचे जमा हो रही है वो कहां जमा होगी? वो हमारे किसी हॉट वेल में चली जाएगी। हॉट वेल नाम क्यों? क्योंकि गर्म स्टीम है, गर्म वाटर है, तो वो हॉट वेल में कलेक्ट हो जाती है, ठीक है ना। तो हॉट वेल हमारा क्या होता है, जहां पे हमारी कंडेंसेट, जो स्टीम कंडेंस हो गई है उसको जमा करने के काम आती है। That is क्या? That is where the condensate can be discharge and from which the boiler से फीड वाटर पे चले जाएगी। तो ये समझ लीजिए, to collect the condensate steam, to collect the condensate steam into into a hot well, ठीक है, into a hot well, एक कटोरे में, एक बीकर में, कंटेनर में कंडेंसेट स्टीम जमा होगी, through which through which can be supplied supplied to किसको? Boiler, supply to boiler by feed water heater. भाई फीड वाटर हीटर भी तो लगा होगा ना उससे पहले, तो फीड वाटर हीटर के थ्रू बॉयलर को सप्लाई कर दी जाएगी। अभी ये सब साइकिल में आपको अच्छे समझ में आ जाएगा, ठीक है, अभी ये साइकिल में आपको सब अच्छे समझ में आ जाएगा, समझ में आई बात? लेकिन अभी तो सिर्फ मैं पार्ट बता रहा हूं ना, अभी ये साइकिल में देखोगे तो सब अच्छे समझ में आ जाएगा। ऐसा नहीं लगेगा कि अरे सर अभी थोड़ा सा आ, ऐसा कहाँ लग रहा होगा, क्या लग रहा होगा, अभी सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। और फोर्थ फिफ्थ पार्ट होता है बच्चों लास्ट, कि जो कूलिंग वाटर सप्लाई किया है इसका भी सर्कुलेशन चलता रहे, मतलब arrangement of recooling the cooling water, क्योंकि कूलिंग वाटर गर्म हो जाएगा ना, फिर कूलिंग वाटर जब इसमें जाएगा, कूलिंग वाटर इसको ठंडा करेगा स्टीम को, बार बार खुद भी गर्म हो जाएगा। तो अगेन हमें एक ऐसा अरेंजमेंट भी लगाना होता है जिससे कूलिंग वाटर को भी बार बार ठंडा किया जा सके।
समझ आ रही बात? तो इसको हम क्या बोलते हैं, that is arrangement for recooling the cooling water, ठीक है ना। तो यहां पे रखिए, इसको फिफ्थ पॉइंट लिख देते हैं, कहीं पर भी लिख देता हूं, ठीक है, यहां पे लिख देता हूं मैं, fifth part arrangement of recooling the cooling water, ठीक है, कूलिंग वाटर को दोबारा से रिकूल करने के लिए। समझ गए ना क्यों पड़ेगी रिकूल की जरूरत, क्योंकि वो बार बार जो है स्टीम की हीट ले रहा है और हॉट हो जा रहा है, समझ गए? तो ये थे बच्चों बेसिक पार्ट। तो अगर आपको कोई भी पूछता है कंडेंसिंग प्लांट के बेसिक पार्ट क्या है, तो आप सीधा सीधा बोलोगे, पहला condenser खुद, दूसरा आपका that is air pump, ठीक है, तीसरा आप बोलोगे that is supply of water, cooling water, चौथा कूलिंग वाटर का रिसर्कुलेशन अरेंजमेंट, पांचवा पांचवा that is called your hot well. बस ये सिंपल, क्लियर है, समझ में आई बात? ये पेड क्लास का वीडियो है, बिल्कुल बेटा बिल्कुल बहुत महंगा वीडियो है, पेड क्लास का वीडियो है, ठीक है। चलिए तो अब यहां पे ध्यान से सुनिएगा बच्चों, ये तो रही बात। अब आता है जो हमारे एस एस सी के पेपर में आया था, वो क्वेश्चन क्या है, that is the classification of condenser. Classification of condenser, condenser का क्लासिफिकेशन। देखिए condenser बेसिकली दो टाइप के होते हैं बच्चों, एक होते हैं डायरेक्ट कॉन्टैक्ट टाइप, एक होते हैं डायरेक्ट कॉन्टैक्ट टाइप और एक होते हैं सरफेस टाइप। तो मतलब बेसिकली condenser को हम दो भागों में बांटते हैं बच्चों, एक होता है हमारा डायरेक्ट कॉन्टैक्ट टाइप condenser और एक होता है हमारा सरफेस condenser. बहुत सिंपल लैंग्वेज में समझाऊंगा आपको ये। डायरेक्ट कॉन्टैक्ट टाइप, नाम से पता चला डायरेक्ट कॉन्टैक्ट, ठीक है ना, समझ रहे ना, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट जो है, ठीक है, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट टाइप आप सिंपल समझ सकते हैं। डायरेक्ट कॉन्टैक्ट टाइप मतलब जहां पे दो चीजें देखो, एक स्टीम है हॉट स्टीम और एक है कूलिंग वाटर। जहां पे हॉट स्टीम और कूलिंग वाटर एक दूसरे के कांटेक्ट में डायरेक्टली आते हैं, एक दूसरे के कांटेक्ट में डायरेक्टली आते हैं, उसे हम कहते हैं बच्चों हमारा डायरेक्ट कांटेक्ट टाइप। थोड़ा अच्छा सिंबल बना लें इसका, अच्छा नहीं लग रहा है ये, कुछ ऐसे समझ लो इसको, डायरेक्ट कांटेक्ट टाइप। सीधा सीधा कांटेक्ट में आएंगे, मतलब ये इसके कांटेक्ट में आएगा, ये इसके, ये अपनी हीट इसको देगा, समझ ना, खुद कंडेंस हो जाएगा, सिंपल। ठीक है। निखिल कुमार ने बोला jet condenser sir, jet condenser बच्चे इसी को बोलते हैं, इसी को बोलते हैं जेट condenser. ठीक है, समझ आई बात। और सरफेस कांटेक्ट होते हैं, सरफेस condenser होते हैं जो डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आते, मतलब यहां पे कोई बीच में मीडिएटर रहेगा, कोई बीच में सरफेस रहेगा। इस सरफेस का काम रहेगा कि जब इससे हीट पास होगी, स्टीम पास होगी पहले, तो स्टीम पहले पास होगी तो स्टीम अपनी हीट इसे दे देगा, और वाटर जब इससे पास होगा तो वाटर इससे हीट ले लेगा, समझ रहे ना। तो ये समझ लीजिए स्टीम इससे हीट लेके खुद वाटर बन जाएगा, और वाटर इससे हीट लेके खुद क्या बन जाएगा, वाटर इससे हीट लेके खुद हॉट वाटर बन जाएगा। पर ये दोनों कांटेक्ट में डायरेक्ट नहीं आएंगे। ठीक है, समझ आ रही बात। तो बच्चों इन्हीं दो टाइप की हमने बात करनी है, इन्हीं से क्वेश्चन पूछा भी जाता है। वैसे मैंने पार्ट्स भी बता दिया आपको, लेकिन इनसे ही क्वेश्चन पूछा भी जाता है। तो आज हम पढ़ेंगे उसमें से एक टाइप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट टाइप, फिर कल पढ़ेंगे हम सरफेस condenser टाइप। बस यही है condenser के टाइप्स में। ठीक है, समझ रहे हैं, कल सेम टाइम पे। तो अब यहां पे बात करते हैं बच्चों हम डायरेक्ट कॉन्टैक्ट टाइप की condenser की। क्लियर है? They will mix with each other. हाँ बिल्कुल कह सकते हैं Anoop Kumar ji, they will mix with each other. अब कैसे ये मिक्स होगा, क्या होगा, आइए तो अब बात करते हैं बच्चों हम डायरेक्ट कॉन्टैक्ट टाइप की। डायरेक्ट कॉन्टैक्ट condenser या हम बोले जेट condenser की। ठीक है, अब इसकी वर्किंग समझ लें आप, अपने आप आपको समझ में आ जाएगा बच्चों। ठीक है, जैसे मैंने क्या बोला, they will directly mix with each other. ठीक है, समझ आ रही बात। तो अब ये समझ लीजिए इसके भी बच्चों कई सारे टाइप हो जाते हैं। अब ये आपस में कांटेक्ट में पैरेलल भी हो सकती हैं, या आपस में कांटेक्ट में काउंटर भी हो सकती हैं, ठीक है ना, ये इजेक्टर के थ्रू भी हो सकती हैं। ठीक है, समझ में आ रही है, क्लियर है। तो हम सबसे पहले बात करेंगे बच्चों यहां पे किसी भी पैरेलल टाइप की, पैरेलल फ्लो टाइप की। तो ये समझ लीजिए हमारे पास यहां पे दो टाइप आ जाते हैं इसके भी। एक हो जाता है पैरेलल फ्लो टाइप और एक हो जाता है आपका काउंटर फ्लो टाइप। अब जैसे आप हीट एक्सचेंजर की लैंग्वेज में जानते हैं बच्चों, इनके मतलब क्या है। इनके मतलब ये है कि दोनों सेम डायरेक्शन से स्टार्ट होंगी और सेम डायरेक्शन की तरफ मूव करते हुए आउट हो जाएंगी, उसी दौरान वो आपस में हीट एक्सचेंज कर देंगी, ठीक है। तो मतलब पैरेलल फ्लो टाइप में क्या है कि both are both the exhaust steam and cooling water, हम इसे यही बोलेंगे एग्जॉस्ट स्टीम मतलब जो स्टीम कंडेंस होने जा रही है और कूलिंग वाटर मतलब जो उससे हीट लेने जा रहा है। तो both exhaust steam and cooling water find their entry at the top, top से दोनों की एंट्री कराई जाती है, ठीक है ना। कूलिंग वाटर और एग्जॉस्ट स्टीम की एंट्री जो है वो टॉप से कराई जाती है बच्चों, ठीक है ना। और उसके बाद then flow downward, तो यहां पे याद रखिएगा both both exhaust steam and cooling water enter from the top and move downwards, ठीक है, मूव डाउनवर्ड और दोनों वहां से बाहर हो जाएंगे, ठीक है ना, downward and condensate at bottom. तो ये तो है बच्चों पैरेलल टाइप में। पैरेलल टाइप में दोनों टॉप से चलेंगे और बॉटम में कंडेंस हो जाएंगे, जिसने कंडेंस होना कंडेंस हो जाएगा, कूलिंग वाटर अलग निकल जाएगा। लेकिन लेकिन काउंटर फ्लो में क्या हो रहा है, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, ठीक है। काउंटर फ्लो में क्या हो रहा है, in this both moves in opposite direction. अब एक पेपर में एक बार क्वेश्चन आया था, चांसेस तो कम है लेकिन फिर भी आया था, क्या कि अपोजिट डायरेक्शन मूव करते हैं तो इन जनरल स्टीम जो एग्जॉस्ट स्टीम है वो कैसे मूव करती है, ठीक है, इन जनरल एग्जॉस्ट स्टीम जो है वो कैसे मूव करती है, ये सिंपल क्वेश्चन था, क्लियर है, ठीक है। तो यहां पे याद रखिएगा बच्चों, that is हमारा जब हम बात करते हैं काउंटर फ्लो की, तो आपको बेसिक सी बात ध्यान रखनी है कि जनरली एग्जॉस्ट स्टीम ट्रैवल जो करती है वो अपवर्ड डायरेक्शन में करती है, ठीक है, याद रखिएगा generally exhaust steam flows flows from upward directions, ठीक है ना, and crosses and cooling water crosses in between. Cooling water क्या करेगा, इस बिटवीन में क्रॉस करेगा, वो भी in opposite direction, opposite direction, ठीक है। इन बिटवीन में कूलिंग टावर क्रॉस करता है ना अपोजिट डायरेक्शन। अब आ जाते हैं बच्चों सीधा सीधा हम इसके एक एक, मतलब आपको दोनों डायरेक्शन समझने की जरूरत नहीं है। अगर आपको फंक्शन समझना है तो आप कोई एक का समझ लो, फंक्शन समझ में आ जाएगा कि कैसे काम करता है, ठीक है ना। दोनों को दोनों समझने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ एक का फंक्शन समझना है बस। याद रखिएगा, that is मैंने कहा अपवर्ड डायरेक्शन, ये याद रखिएगा, ये पूछ सकता है, ठीक है। नाउ अब देखिए बच्चों, अब आपको सिर्फ एक समझिए आप, आपको एग्जांपल समझ में आ जाएगा। तो यहां पे आपका होता है जेट condenser, मैं समझा रहा हूं आपको पैरेलल फ्लो जेट condenser या डायरेक्ट कॉन्टैक्ट टाइप condenser समझा रहा हूं, वो भी समझा रहा हूं मैं आपको पैरेलल फ्लो, ठीक है। फिर क्या अंतर होता है दोनों में वो भी आपको डायग्राम से बता दूंगा। देखो अब सिंपल है, डायग्राम दिखाने की जरूरत नहीं बच्चों, मैं ऐसे ही समझा देता हूं आपको डायग्राम, मतलब बना के खुद, कोई बहुत मुश्किल डायग्राम नहीं है, ठीक है। एक बेसिक सी चीज बनानी है। देखो एक तो है बच्चों आपका condenser, एक तो है आपकी condenser यूनिट जिसका काम क्या था, कंडेंस होना, तो that is your condenser, जो हमने पार्ट्स बताए थे ना सारे, वैसे ही बता रहा हूं, ये condenser है, ठीक है, जिसमें यहां पे लगा है एक सिस्टम जो इस तरह से कनेक्टेड है, यहां से जाएगा ठंडा पानी और यहां से आएगी स्टीम, दोनों कांटेक्ट में आने के बाद नीचे जाएंगे एक साथ, पैरेलल है ना, तो पैरेलल में नीचे जाएंगे, ठीक है, ऐसे। अब ध्यान से समझिएगा, यहां से कूलिंग वाटर जा रहा है आपका, कूलिंग वाटर वो किस फॉर्म में जा रहा है, वो यहां जा रहा है, यहां से स्प्रे कराया जा रहा है। थोड़ा सा कलर चेंज कर देते हैं। कूलिंग वाटर आपका यहां से, अरे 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 कूलिंग वाटर आपका यहां से स्प्रे कराया जा रहा है कुछ ऐसे, ठीक है। और यहां से एग्जॉस्ट स्टीम जो है वो एंटर कर रही है, यहां से आपकी एग्जॉस्ट स्टीम जो है वो अपवर्ड से एंटर कर रही है नीचे डाउनवर्ड की तरफ, ठीक है, स्टीम यहां से एंटर करी। अब जैसे स्टीम यहां से एंटर करी बच्चों, इसके डायरेक्ट कांटेक्ट में आई, स्टीम जो है वो यहां से एंटर करी, इस स्प्रे के डायरेक्ट कांटेक्ट में आई, मिक्सिंग हुई बच्चों, यहां पे मिक्सिंग हुई स्प्रे के साथ, ठीक है, टेम्परेचर ड्रॉप हुआ, फेज चेंज हुआ, और यहां पे स्टीम जो है वो वाटर बनके कंडेंस होने लग गई। लेकिन हॉट स्टीम है इसलिए मैं रेड कलर से दिखा रहा हूं, ये कंडेंस स्टीम यहां पे जमा होने लग गई, that is called condensate. इसी को बोलते हैं बच्चों कंडेंसेट, जो कंडेंस हो जाती है, जो कंडेंस हो जाती है steam, that is called condensate. ये कंडेंसेट यहां जमा होने लग गया। अब मैंने क्या बोला था बच्चों, जो कंडेंसेट नहीं होगा इस स्प्रे के दौरान, जो कंडेंसेट नहीं होगा, जो नहीं जम रहा होगा नीचे, जो गैसेस हो सकती है, एयर हो सकती है, कोई अनकंडेंस पार्टिकल हो सकते हैं, उनको हम क्या करेंगे, एयर पंप दे देंगे। उनको हम यहां से एयर पंप दे देंगे बच्चों। जो एयर पंप हमने लगाया था वो इसीलिए यहां पे लगाया था ताकि एयर पंप करके उन अनकंडेंस पार्टिकल को हम हटा सकें, सेपरेट कर सकें। क्या कर सकें, सेपरेट कर सकें। अब चाहे तुम ऐसे बनाओ, इधर से इधर को बनाओ या ऐसे, जनरली एरो जो है वो ऐसे बनाया गया है कि इधर से इधर को सप्लाई कर रहे हैं हम लोग, ऐसे एयर पंप, ताकि ये दिखाया जाए कि पंप के थ्रू इसे सेपरेट कर लिया गया है इन चीजों को। क्लियर है? ठीक है, समझ आ रही बात? समझ गए बच्चों ये बात? ठीक है, इतना समझ में आया? देखो इतना समझ में आया तो बाकी चीजें भी समझ में आएंगी आराम से। क्या किया मैंने, स्टीम गई, कूलिंग वाटर आया, मिक्स हुई, स्टीम नीचे कंडेंस होकर यहां जमा होने लग गई, ठीक है, स्टीम नीचे कंडेंस होकर यहां जमा होने लग गई, और जो भी पार्टिकल एयर पंप से हमने यहां पे सेपरेट कर लिया। ठीक है, क्लियर है, समझ में आई इतनी बात? इसमें कोई दिक्कत किसी को समझने में नहीं है। अब बच्चों यहां से समझनी है दो बातें बस। क्या? कि यहां से ये जाना चाहिए हमारा किसमें, हॉट वेल में जमा होना चाहिए, हॉट वेल में, है ना। क्या बोला था हमने, हॉट वेल में जमा होना चाहिए, जहां पे हमारा जो भी वाटर है वो कलेक्ट हो रहा है एक जगह पे। तो ये हमारा जमा होगा बच्चों हॉट वेल में। एक सेकेंड ना, थोड़ा छोटा करने की कोशिश करता हूं डायग्राम को ताकि मैं अपनी जगह बना सकूं। ठीक है, तो अब यहां से बच्चों मैं एक हॉट वेल बनाऊंगा यहां पे, जहां पे मैं कलेक्ट करूंगा अपना स्टीम, मतलब ये liquid water. This is my hot well. अब मैंने वहां क्यों किया, क्योंकि इन दोनों के बीच में लगता है बच्चों एक एक्सट्रैक्टर, मतलब एक सेपरेटर। क्लियर है, इन दोनों के बीच में लगता है एक एक्सट्रैक्शन पंप। समझ आ रही बात, एक एक्सट्रैक्शन पंप। ये एक्सट्रैक्शन पंप इसीलिए होता है बच्चों ताकि फ्लो को धकेल सके आगे को। क्यों? क्योंकि सिर्फ यहीं तक का काम नहीं है ना, आपने यहां पे ये एक्सट्रैक्शन पंप लगाया जो यहां से स्टीम को एक्सट्रैक्ट करेगा और आगे भेजेगा, that is called extraction pump, ठीक है ना। और यही स्टीम जो है, जो हॉट वाटर यहां जमा हुआ है बच्चों, यहीं से सीधा बॉयलर को सप्लाई किया जाएगा। ये हॉट वेल में जो हमारी कंडेंसेट स्टीम, कंडेंसेट लिक्विड जमा हुआ है, ठीक है ना, ये हॉट लिक्विड जो हमारा जमा हुआ है, यही सीधा फीड वाटर के थ्रू, फीड वाटर जो है हमारा, उसके थ्रू किसमें जाया जाएगा, बॉयलर पे, समझ ना, बॉयलर पे। अब यहीं से सीधा सप्लाई चले जाती है बच्चों बॉयलर को, ये समझ लीजिए, यहीं से सीधा बॉयलर को सप्लाई चले जाएगी। अब यही वाटर बॉयलर में जा रहा है स्टीम दोबारा बनने के लिए। अब फिर से दिमाग लगाओ, यहां से स्टीम गया बॉयलर पे स्टीम बनने के लिए, ये वाटर गर्म पानी गया बॉयलर पे स्टीम बनने के लिए, स्टीम बना, टरबाइन को चलाया, टरबाइन को चलाने के बाद स्टीम वापस एग्जॉस्ट स्टीम यहां आया आया, उसके बाद कूलिंग वाटर उस पर पड़ा, कूलिंग वाटर पड़ा, कंडेंस हो गया, कंडेंस होकर उसमें से पार्टिकल वार्टिकल सब अलग हो गया, पंप से एक्सट्रैक्ट करके उसे वापस हॉट वेल में भेज दिया गया, यहां से फिर बॉयलर में चले गया। समझ रहे हैं, एक साइकिल समझ में आ रही है, क्लियर है। अब देखो, लेकिन क्या होता है कि यहां पे कई बार ओवरफ्लो भी होता है, तो यहां पे जो है वो इस लिक्विड का ओवरफ्लो भी होता है बच्चों। तो अगर यहां पे कोई ओवरफ्लो होता है बच्चों, तो उस ओवरफ्लो को अलग कर देते हैं। समझ लीजिए ओवरफ्लो, अगर हमारा इस लिक्विड का ओवरफ्लो होता है तो उस ओवरफ्लो को अलग कर देते हैं बच्चों, और उस ओवरफ्लो को भेज देते हैं हम सीधा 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 एक कूलिंग पॉन्ड में। कूलिंग पॉन्ड, कूलिंग पॉन्ड से आपको समझ में आ रहा होगा कि ये क्या है। अब यहां से हम सीधा भेज देंगे बच्चों ओवरफ्लो वाटर को, ओवरफ्लो हीटेड वाटर को एक कूलिंग पॉन्ड में। अब कूलिंग पॉन्ड में क्या हो रहा है, ठंडा पानी जमा होता जा रहा है, यहां पे पानी ठंडा हो रहा है। यहां पे भी अपने आप में एक मैकेनिज्म है, क्या बोला था हमने कि एक अरेंजमेंट ये भी लगाना होता है कि पानी को ठंडा कैसे करना है, ठीक है ना। तो ये कूलिंग पॉन्ड को यहां ठंडा करने के लिए एक अरेंजमेंट यहां पे भी लगा है, समझ ना, ये ठंडा हो रहा है। अब ये कूलिंग पॉन्ड क्यों लगाया बच्चों हमने, कूलिंग पॉइंट क्यों लगाया भाई, वो ओवरफ्लो वाटर को कलेक्ट करने के लिए तो नहीं लगाया ना, वो लगाया बच्चों यहां से कूल वाटर को कहां भेजना है, यहां। ये कूलिंग वाटर सप्लाई भी तो देनी है। क्या बोला था हमने, एक रिसर्कुलेशन अरेंजमेंट होगा, ठीक है ना, एक रिसर्कुलेशन अरेंजमेंट होगा जो कूलिंग वाटर को यहां से यहां सप्लाई करेगा, समझ रहे ना, यहां से यहां सप्लाई करेगा। तो ये कूल वाटर देखो यहां जा रहा है कूलिंग पॉइंट से, यहां गया, स्प्रे किया, स्प्रे करके मिक्स हो गया, कंडेंसेट हुआ, पंप से गया, वेल में गया, वेल से बॉयलर में जा रहा है। लेकिन अगर ओवर भर रहा है तो वो भी कूलिंग पॉइंट में जा रहा है, ठंडा हो रहा है, लिक्विड जमा हो रहा है, फिर ये ठक टक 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 टक, समझ रहे हैं? बताओ पूरी साइकिल समझ में आ रही है बच्चों, कैसे कंडेंसिंग प्लांट काम कर रहा है, बताएं।
बताएं समझ में आ भी रही है कि नहीं? क्यों तुम लोगों को मजा नहीं आता क्या? इतना कुछ बढ़िया बढ़िया बता दिया, पूरी साइकिल अब ये ऐसे छप गई दिमाग में कि कभी भी कोई कंडेंसिंग प्लांट की साइकिल पूछेगा आप कभी नहीं भूलेंगे, आप कभी भी नहीं भूलेंगे, ठीक है ना। मेरे हिसाब से मुझे तो ऐसा ही लगता है कि कभी नहीं भूलेंगे, क्योंकि ये तो सब छप जाना चाहिए दिमाग में। एक चीज इसमें और बना सकते हैं बच्चों आप, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है जब ये मिक्सिंग होती है तो हीट ट्रांसफर के लिए टाइम देना होता है, तो यहाँ पे बच्चों उसके लिए हम एक सरफेस लगाते हैं जिसे कॉल्ड बैफल प्लेट। तो उसके लिए जो है हम यहाँ पे एक बैफल प्लेट लगाते हैं बच्चों, तो वो भी आप लगा दीजिए ताकि एक सरफेस मिले जहां पे हीट ट्रांसफर हो सके। तो यहाँ पे ये बना दीजिएगा, that is called baffle plate. जैसे बॉयलर में भी होती है ना हीट ट्रांसफर को करने के लिए, that is called baffle plate, इसको हम बैफल प्लेट बोलते हैं। बस सिंपल बच्चों। तो I think अब आपको ये पूरी प्रोसेस समझ में आ गई होगी बच्चों, कैसे हमारा कंप्लीट जो है प्लांट काम कर रहा है, कंडेंसिंग प्लांट। बताइए, ठीक है ना। अगर ये समझ में आया है तो कल इनडायरेक्ट टाइप भी समझ में आ जाएगा, नॉन कॉन्टैक्ट टाइप भी समझ में आ जाएगा, बताओ। पर पहले ये समझ में आना चाहिए। क्लियर है? समझ में आई बच्चों बात? Very good very good. तो अगर समझ में आया बच्चों तो जरा कमेंट में भी लिख दिया करो, क्योंकि सेशंस हमारे इतने टाइट हो रहे हैं, इतने सारे सेशंस हो रहे हैं, लेकिन उसको यूटिलाइज करने के लिए आप लोग थोड़ा सा कम रिस्पॉन्स दे रहे हैं, समझ रहे हैं? तो प्लीज बच्चों, हम बार बार कह रहे हैं हमारा कंपटीशन किसी और से नहीं है, लेकिन अपने आप से तो है। तो अगर हम कल अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, कल हमारे क्लास में कोई दो सौ बच्चे थे, तो आज सौ क्यों? तो वो दिक्कत है ना। तो इसलिए कल की क्लास के लिए प्लीज पहले से ही शेयर कर दीजिएगा। कल मैं पूरा एक घंटे की क्लास लूंगा आप लोगों की, क्योंकि अभी मुझे कुछ और सेशन भी लेने हैं, इसलिए यहाँ पे मैं पैंतालीस मिनट्स में एंड कर रहा हूँ। तो पूरे एक घंटे की क्लास और लूंगा और पूरा condenser आगे का कंप्लीट कराऊंगा, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा शेयर तब तक करना है ताकि कल इससे ज्यादा बच्चे इस क्लास को एंजॉय कर पाए। और जितना आसानी से समझ में आया बच्चों, कल और अच्छे समझ में आएगा। Thank you very much guys, bye.